आज हम आपके समक्ष प्रस्तुत करेंगे एक बहुत ही सुंदर, रोचक एवं ज्ञानवर्धक प्रसंग, जिसे Acharya Shri Kaushik ji Maharaj द्वारा सुनाया गया है। और आचार्य जी के अनुसार यह प्रसंग बड़े महाराज जी बहुत ही आनंद के साथ सुनाते हैं। तो दोस्तों, प्रसंग के भाव को बेहतर समझने के लिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहें। गलत व्यक्ति का संग करके जीवन कैसे बर्बाद होता है? एक बार भारत से एक कौवा उड़ा, उड़ते उड़ते मानसरोवर पहुँच गया। मानसरोवर में हंस रहते हैं। यह Kaga वहाँ रहा, इस दुनिया का सबसे बड़ा तीर्थ मानसरोवर है। पहले अपने देश में था, आज भारत की किसी कमजोरी की वजह से ऐसा कुछ हुआ कि वह अपने देश से अलग हो गया। आज तो पासपोर्ट, वीज़ा सबकी ज़रूरत होती है। जीवन में एक बार मानसरोवर की यात्रा ज़रूर करें। हम हिंदू सनातनियों के लिए मानसरोवर की यात्रा है। हमने साधुओं से सुना है, जो बच्चे अपने माँ बाप को मानसरोवर की पवित्र तीर्थ यात्रा करा देते हैं, वह माता पिता के ऋण से मुक्त हो जाते हैं। कितनी बड़ी यात्रा है कैलाश मानसरोवर की, जहाँ पर प्रत्यक्ष रूप से भगवान महादेव आज भी वहाँ विराजित हैं। भगवान के भक्तों को साकार भाव से भगवान भोलेनाथ का दर्शन हुआ है। ऐसा स्थान, ऐसा तीर्थ है मानसरोवर। वहाँ पर Kaga ने कहा कि मेरा देश इतना बढ़िया है, मेरे यहाँ के लोग इतने अच्छे हैं। एक हंस के ऊपर रंग जमा और हंस उस कौवे के साथ भारत की धरती पर उतर कर आ गया। दोनों एक वृक्ष के ऊपर बैठे थे। कौवा ने काऊ काऊ की आवाज़ शुरू की कि राजा का मंत्रिमंडल वहाँ बैठा था। वहाँ राजा को व्यवधान हुआ। राजा ने पहले सोचा पंछी है, बंद हो जाएगा, लेकिन वह Kaga ना माना तो काग के ऊपर राजा ने बाण चला दिया, लेकिन वह बाण कौवे को ना लगता हुआ हंस की छाती में भेदन कर गया। हंस ऊपर से नीचे गिरा, बाण से घायल हो गया और उसके मुख से एक आवाज निकली और उसने कहा, न अहम काको हतो राजन, हंसो हम विमले जले, दुष्ट संग प्रसंगे नः मृत्युवंश हंसहा। राजन में कोई नहीं, विमल नीर में रहने वाला हंस। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा जो तुमने मुझे मारा? सब सुनते ही राजा दौड़ा और उसने हंस के सामने दोनों हाथ जोड़े और कहा, हे पक्षी वर, तू इस अन्यायी राजा के चुंगल में कैसे फंस गया? और जब राजा ने यह सब कहा तब हंस का मन बदला और कहा, राजन मैं समझ चुका हूँ, इसमें गलती तुम्हारी नहीं है। मैं आज लोगों को बताने के लिए जा रहा हूँ कि मैंने कौए का संग किया तो मैं मौत को स्वीकार हो रहा हूँ। हे दुनिया के लोगों, तुम भी कौए जैसे गलत लोगों का संग करोगे तो मृत्यु बिल्कुल सामने आकर वर्ण कर लेगी, दुनिया छोड़कर जाना पड़ेगा। दुष्ट संग प्रसंगे नहा मृत्यु वंश संशया। गलत व्यक्ति का भूल करके भी संग ना करना। गोस्वामी जी ने तो यहाँ तक कह दिया, बरु बल भास नरक करता दुष्ट संग जनि देही विदाता। हे परमात्मा, नरक दे देना, लेकिन गलत व्यक्ति का कभी भी साथ मत देना।